Dydroboon tablet uses in Hindi. नमस्ते और स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज हम Dydroboon Tablet के बारे में बात करेंगे, जो एक प्रोजेस्टेरोन हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी HRT दवा है। और हम जानेंगे कि Dydroboon Tablet का यूज़ किस बीमारी में होता है, इसके साइड इफ़ेक्ट क्या होते हैं, क्या गर्भवती महिला इसे ले सकती है, मतलब इस बारे में आपको अच्छी जानकारी देंगे। मगर उससे पहले कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को बता दे। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं Dydroboon Tablet क्या होती है। Dydroboon Tablet में Dydrogesterone नामक सक्रिय घटक होता है, जो शरीर में प्राकृतिक प्रोजेस्टेरोन हार्मोन के समान कार्य करता है। प्रोजेस्टेरोन मासिक धर्म चक्र, गर्भावस्था और अन्य महत्वपूर्ण शारीरिक कार्यों में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। और इसका मतलब है कि इस टैबलेट का उपयोग विशेष रूप से मासिक धर्म चक्र, गर्भावस्था में किया जाता है। वैसे इस बारे में हम और विस्तार से बात करेंगे, बस आप पूरा वीडियो देख लेना। अब हम बात करते हैं कि Dydroboon Tablet का यूज़ कहां पर किया जाता है। दोस्त, आपको बात दे कि Dydroboon Tablet का यूज़ विभिन्न स्त्री रोग संबंधी विकारों के इलाज के लिए किया जाता है, जिनमें शामिल हैं: एक, अनियमित मासिक धर्म। अगर किसी महिला में अनियमित मासिक धर्म की शिकायत रहती है तो वहां पर इसका उपयोग किया जा सकता है। यह दवा मासिक धर्म चक्र को नियमित करने और रक्तस्राव को कम करने में मदद करती है। दो, अमेनोरिया। दोस्त, Dydroboon Tablet उन महिलाओं में मासिक धर्म को फिर से शुरू करने में मदद करती है जिन्हें कई महीनों से मासिक धर्म नहीं हुआ है। तो अगर कोई ऐसी महिला है तो उसके लिए Dydroboon Tablet का उपयोग करना उपयोगी बन सकता है। तीन, भारी मासिक धर्म रक्तस्राव। Dydroboon Tablet का उपयोग कर कर आप मासिक धर्म के दौरान रक्तस्राव की मात्रा को कम कर सकते हैं, मगर ऐसा करना सही नहीं रहता है, जिसके कारण से केवल डॉक्टर की अनुमति होने पर ही इसका उपयोग करें। चार, एंडोमेट्रियोसिस। यह दवा गर्भाशय के अस्तर के ऊतक एंडोमेट्रियम के विकास को रोकने में मदद करती है, जो एंडोमेट्रियोसिस नामक स्थिति का कारण बनता है। पाँच, प्रीमेनोपॉज़ल सिंड्रोम PMS। दोस्त, Dydroboon Tablet का उपयोग कर कर आप PMS के लक्षणों जैसे कि मूड स्विंग, चिड़चिड़ापन और स्तन में दर्द को कम कर सकती है, और इसी कारण से बहुत बार डॉक्टर इसे लेने की सलाह देते रहते हैं। छः, गर्भपात। अगर किसी महिला को गर्भपात रोकना पड़ जाता है तो वहां पर भी Dydroboon Tablet का उपयोग किया जाता है। दरअसल यह दवा कुछ मामलों में गर्भपात को रोकने में मदद कर सकती है, मगर ध्यान रहे कि डॉक्टर के बिना अनुमति के इसका उपयोग कभी न करें। अब हम बात करते हैं कि Dydroboon Tablet का उपयोग कैसे करना है।
दोस्त, Dydroboon Tablet को किस तरह से लेना चाहिए यह सभी को पता होना चाहिए, और अगर आप Dydroboon Tablet का उपयोग करते हैं तो इस बारे में आपको पता होना ज़रूरी है। आपको बात दें कि Dydroboon Tablet को मुंह से लिया जाता है, आमतौर पर दिन में एक बार भोजन के साथ। डॉक्टर आपकी स्थिति के आधार पर खुराक और अवधि निर्धारित करेंगे और उसी के अनुसार आपको लेना चाहिए। अब हम बात करते हैं कि Dydroboon Tablet के साइड इफ़ेक्ट्स क्या हो सकते हैं। अगर आप Dydroboon Tablet का उपयोग करते हैं तो कुछ साइड इफ़ेक्ट भी देखे जा सकते हैं, जैसे कि मतली, उल्टी, स्तन में दर्द, सिरदर्द, वजन बढ़ना, मूड स्विंग। अगर आपको इनमें से किसी भी तरह का साइड इफ़ेक्ट नजर आए तो उसी समय डॉक्टर के पास जाकर इस बारे में बात कर ले। अंत में एक बात का विशेष रूप से ध्यान रहे कि यदि आप गर्भवती हैं, स्तनपान करा रही हैं या आपको कोई अन्य स्वास्थ्य स्थिति है तो Dydroboon Tablet लेने से पहले अपने डॉक्टर से बात करें, क्योंकि आप बिना डॉक्टर की अनुमति के अगर इसका उपयोग कर लेते हैं तो कई नुकसान भी हो सकते हैं। इस कारण से सावधान रहना ज़रूरी है। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर अब कुछ पूछना है तो कमेंट कर सकते हैं।